मन ki sundarta तन से सुंदर होने से अच्छा मन से सुंदर होना होता है, क्योंकि हमारे शरीर की सुंदरता कुछ समय के लिए ही टिकती है, जबकि हमारे मन की सुंदरता आजीवन टिकती है। ये कहानी भी मन की सुंदरता के बारे में ही है। रॉबर्ट कालरा दिखने में अच्छे नहीं थे। वो एक दिन जब अकेले थे तब आईना हाथ में लेकर अपना चेहरा देख रहे थे। तभी उनका एक शिष्य कमरे में आ जाता है और रॉबर्ट को ऐसे आईना में अपना चेहरा देखते हुए देख लेता है। शिष्य बिना कुछ बोले मुस्कुराने लगता है। रॉबर्ट कालरा शिष्य की मुस्कुराहट देखकर सब समझ गए और कुछ देर के बाद बोलते हैं, मैं तुम्हारे मुस्कुराने का मतलब समझ रहा हूँ। शायद तुम ये सोच रहे हो कि मुझ जैसा बदसूरत आदमी आईना क्यों देख रहा है। शिष्य कुछ नहीं बोलता है और शर्म से अपना सर झुकाकर बैठ जाता है। कालरा शिष्य से कहते हैं कि शायद तुम ये नहीं जानते हो कि मैं आईना क्यों देख रहा हूँ। शिष्य ने कहा, जी मैं नहीं जानता हूँ। कालरा ने कहा, मैं बदसूरत हूँ, इसलिए मैं हर रोज आईना में देखता हूँ। आईना में देखकर मुझे ये पता चल जाता है कि मैं कितना बदसूरत हूँ। मैं अपने बदसूरत रूप को जानता हूँ और इसलिए मैं हर रोज कोशिश करता हूँ कि मैं अच्छे काम करूँ ताकि मेरी यह बदसूरती ढक जाए। कालरा की ये बात सुनकर शिष्य ने उनसे पूछा कि गुरुजी, फिर तो जो लोग सुंदर हैं उसे कभी भी आईना में नहीं देखना चाहिए ना? कालरा ने शिष्य को समझाते हुए कहा कि उन्हें भी आईना में देखना चाहिए ताकि उन्हें ध्यान रहे कि वे जितने सुंदर दिखते हैं उतने ही सुंदर काम करें। उनके बुरे काम उनकी सुंदरता को ढक ना ले और बाद में उन्हें बदसूरत ना बना दे, इसलिए उन्हें भी आईना में देखना चाहिए। शिष्य अपने गुरुजी की बात समझ जाता है और उन्हें ये भी पता चल जाता है कि वास्तविक सुंदरता का मतलब मन की सुंदरता होता है। हमारे शरीर की सुंदरता टेम्पररी होती है, जबकि हमारे मन और विचारों की सुंदरता परमानेंट होती है। अगर आपको हमारी स्टोरी अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और कमेंट में जरूर बताइए कि कैसी लगी हमारी स्टोरी।